दोस्तों नमस्कार, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों इस गिरावट के लिए, ठीक है, मैंने कुछ ऐसे सात स्टॉक लेकर आया हूं जिनमें हमें फोकस बना के रखना चाहिए, जो हमें जब मार्केट रिकवर करेगा, जैसे मार्केट अभी सत्रह हज़ार दो सौ, दो सौ पचास रुपये के आसपास है, अगर ये मार्केट डबल से सत्रह हज़ार, अठारह हज़ार छः सौ पे आ जाता है तो ये सात स्टॉक हमें एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी गेन करने के लिए दे सकते हैं। तो जिसके लिए हमें इन सात स्टॉक के ऊपर फोकस बनाए रखना चाहिए, ठीक है। तो चलिए जानते हैं एक एक करके कौन से सात स्टॉक है और इनकी फंडामेंटल कंडीशन क्या है। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं आप लोगों को बोलने वाला हूँ, अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार के धमाकेदार अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए चलते हैं सडनली फर्स्ट स्टॉक की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर फर्स्ट स्टॉक हमें उसका प्राइस देखने को मिल रहा है पच्चीस सौ पैंतीस रुपए के आसपास, जिसमें आज हमें साढ़े तीन परसेंट की तेजी देखने को मिली, ठीक है। इस स्टॉक का अगर हम रिटर्न देखते हैं तो लास्ट पाँच दिन में भी तीन परसेंट की तेजी दिखाई है, लास्ट एक महीने में कोई ज़्यादा मोमेंटम नहीं है, लास्ट छः महीने में इकतालीस परसेंट की तेजी है, लास्ट एक साल की अगर मैं बात करता हूं तो एक सौ उनतीस परसेंट से ज़्यादा की तेजी है, लास्ट पाँच साल का अगर मैं परफॉर्मेंस बताता हूं तो लगभग छः सौ तेईस परसेंट के आसपास की तेजी है। ओवरऑल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूं तो ये कंपनी भी मार्केट में काफ़ी पुरानी है और अभी तक इसने अपने शेयर होल्डर को एक लाख बाईस हज़ार नौ सौ अट्ठावन परसेंट का रिटर्न दिया है। ये बहुत बड़ा रिटर्न है दोस्तों, ठीक है। दो रुपये का स्टॉक पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपये आ चुका है, ये एक MULTIBAGGER बन चुका है और आगे भी इसी प्रकार से हमें परफॉर्मेंस ये देने वाला है। तो हम किसकी बात करें, हम एस आर एफ लिमिटेड की बात करें, जो एक केमिकल कंपनी है, ठीक है। और आपको पता है कि जब से पेंडेमिक आया है, जब से केमिकल कंपनियों की मार्केट में कितनी डिमांड बढ़ गई है, ठीक है। तो आप जरूर इस कंपनी पे अपना फोकस बनाए रख सकते हो। इस कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन आपको बहुत ही स्ट्रांग देखने को मिलेगी, आप खुद चेक कर सकते हो, ठीक है। चलिए सेकंड स्टॉक पे फोकस करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इस स्टॉक का प्राइस है इक्कीस सौ छियासी रुपये के आसपास का, ठीक है। अगर हम इस स्टॉक का परफॉर्मेंस देखें, लास्ट पाँच दिन में स्टॉक ने ग्यारह परसेंट की तेजी दिखाई है। क्यों दिखाई है? क्योंकि इस कंपनी ने क्वार्टर थर्ड का जो रिजल्ट शो किया है बहुत ही शानदार शो किया है। लास्ट एक महीने के परफॉर्मेंस की मैं बात करता हूँ, छः साढ़े छः परसेंट की तेजी। लास्ट छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ, साढ़े इकतीस परसेंट की तेजी। लास्ट एक साल, एक साल की अगर मैं बात करता हूँ, साढ़े इकतीस परसेंट की ही तेजी है। लास्ट पाँच साल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ, एक सौ इकसठ परसेंट की तेजी है। और ओवरऑल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ तो लगभग एक सौ सत्रह परसेंट की यहाँ पर तेजी देखने को मिल रही है दोस्तों इस स्टॉक के अंदर। तो हम किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं दोस्तों इंडिगो, ठीक है, इंटरग्लोब एविएशन लिमिटेड। पेंडेमिक आया था तो इस कंपनी की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। फ्लाइट जितनी भी थी इंटरनेशनल, नेशनल, ये सब क्या हो गई थी, रुक चुकी थी। लेकिन अब दोस्तों इनका जो बिजनेस है वो धीरे धीरे करके ट्रैक पे आ रहा है, तो स्टॉक भी क्या हो रहा है, ट्रैक पे आते देखने को मिल रहा है। इस कंपनी की भी फंडामेंटल कंडीशन आपको बहुत स्ट्रांग दिखेगी। हाँ, लास्ट दोस्तों चार पांच क्वार्टर हमें अच्छे नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन ये उम्मीद है कि आने वाले और जो क्वार्टरली रिजल्ट रहेंगे वो बहुत ही अच्छे हमें देखने को मिलने वाले हैं। तो ज़रूर दोस्तों आप इस कंपनी पे अपना फोकस बनाए रख सकते हो, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं दोस्तों थर्ड कंपनी को। थर्ड कंपनी की अगर मैं बात करता हूं तो इस स्टॉक का भी प्राइस है दोस्तों चौबीस सौ बयालीस रुपये के आसपास का, लगभग एक सवा परसेंट की तेजी आज देखने को मिली। इसका रिटर्न ऑन पैटर्न देखते हैं, पाँच दिन में कुछ भी परफॉर्मेंस नहीं है, उल्टा नेगेटिव परफॉर्मेंस है। लास्ट एक महीने में स्टॉक आठ परसेंट गिर चुका है, ये एक बहुत, बहुत बड़ा फायदा है हमारे लिए। लास्ट छः महीने में साढ़े पैंतीस परसेंट तक की तेजी है। लास्ट एक साल में साढ़े छप्पन परसेंट तक की तेजी है। लास्ट पाँच साल की अगर मैं बात करता हूँ तो चार सौ छप्पन, चार सौ पैंसठ परसेंट की तेजी है। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो इस स्टॉक ने अपने शेयर होल्डर को सत्तावन हज़ार परसेंट का रिटर्न दिया है दोस्तों अभी तक। अगर आप देखेंगे तो ये कंपनी भी मार्केट में काफ़ी पुरानी लिस्ट है। तो हम किसकी बात करें, हम बात करें टाइटन की। इसने भी अपने क्वार्टर थर्ड के जो नंबर दोस्तों वो बहुत ज़ोरदार पेश किए हैं। और टाइटन तो आपको पता ही है कि किस प्रकार की कंपनी है, ठीक है। तो इस पर भी अपना फोकस बनाए रख सकते हो। अब नेक्स्ट कंपनी के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो लगभग तीन परसेंट तक की तेजी आज हमें इस स्टॉक में देखने को मिली। बारह सौ उन्नीस रुपये पचास पैसे के आसपास ये स्टॉक क्लोज हुआ है, ठीक है। लास्ट पाँच दिन की अगर मैं बात करता हूँ चार सवा चार परसेंट की तेजी है। लास्ट एक महीने की अगर मैं बात करता हूं तो सेम उतनी ही तेजी देखने को मिल रही है। लास्ट छः महीने में अगर देखेंगे तो तेरह साढ़े तेरह परसेंट की तेजी है। लास्ट एक साल की अगर मैं बात करता हूं तो चौहत्तर परसेंट से ज़्यादा की इसने तेजी दिखाई है। लास्ट पाँच साल में एक सौ तिहत्तर परसेंट की तेजी। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो ये कंपनी भी मार्केट में काफ़ी पुरानी है, लेकिन इस कंपनी का जो उतार चढ़ाव है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलता है। लगभग सोलह सौ साढ़े सोलह सौ परसेंट का रिटर्न हमें इस कंपनी की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो हम किसकी बात करें, हम बात करें दोस्तों टाटा स्टील की। टाटा स्टील भी काफ़ी अच्छी कंपनी है मार्केट में दोस्तों, आपको पता है निफ्टी फिफ्टी की कंपनी है, तो हम इस कंपनी के ऊपर भी अपना फोकस जमा के रख सकते हैं, ठीक है। तो ज़रूर आप इस कंपनी पे अपना फोकस बनाए रखिएगा। नेक्स्ट कंपनी पे फोकस करते हैं। इस कंपनी की अगर मैं बात करता हूं, इस कंपनी का प्राइस भी इक्कीस सौ पच्चीस रुपये के आसपास है। आधे परसेंट की तेजी हमें देखने को मिली, ठीक है। लास्ट पाँच दिन में ये स्टॉक दोस्तों पौने तीन परसेंट गिर चुका है। लास्ट एक महीने में स्टॉक साढ़े तेरह परसेंट गिर चुका है। लास्ट छः महीने की मैं बात करता हूँ, एक सवा परसेंट ये स्टॉक गिर चुका है। लास्ट एक महीने एक साल में स्टॉक ने उनचालीस परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। लास्ट पाँच साल की अगर मैं बात करता हूँ, लगभग सात सौ परसेंट का रिटर्न दिया है। ओवरऑल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ तो ये कंपनी भी मार्केट में बहुत पुरानी है और लगभग अपने शेयर होल्डर को अभी अड़तीस हज़ार परसेंट का रिटर्न देके खड़ी है, ठीक है। इस कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन आपको बहुत जोरदार देखने को मिलेगी। तो हम किसकी बात करें, हम अस्ट्रल लिमिटेड की बात कर रहे हैं। ये कंपनी भी मार्केट में बहुत शानदार अपने शेयर होल्डर को रिटर्न दे रही है, ठीक है। आगे भी हम इस कंपनी से ऐसा ही परफॉर्मेंस की उम्मीद कर रहे हैं, तो आप जरूर अस्ट्रल लिमिटेड पे भी अपना फोकस कर सकते हो। अब चलिए नेक्स्ट कंपनी के ऊपर देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इस कंपनी की अगर मैं परफॉर्मेंस की मैं बात करता हूँ तो लगभग सत्रह सौ आठ रुपये साठ पैसे के आसपास ये स्टॉक क्लोज हुआ है। लास्ट पाँच दिन में स्टॉक में तीन पौने चार परसेंट तक की गिरावट है। लास्ट एक महीने में स्टॉक दोस्तों सात साढ़े सात परसेंट गिर चुका है। लास्ट छः महीने में स्टॉक ने दो सवा दो परसेंट की तेजी दिखाई है। लास्ट एक में एक साल में स्टॉक ने तीस परसेंट का रिटर्न दिया है। लास्ट पाँच साल में स्टॉक ने दो सौ बावन परसेंट का रिटर्न दिया है। और ओवरऑल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों लगभग चौदह हज़ार छः सौ बयालीस परसेंट का रिटर्न दिया है इसने अपने शेयर होल्डर को। ये कंपनी भी दोस्तों एक लीडिंग पोजीशन हासिल करने वाली कंपनी है और इस कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन तो बहुत ही अलग है। तो हम किसकी बात करें, हम बात कर रहे हैं इन्फोसिस की, जो एक दोस्तों दिग्गज आईटी कंपनी के नाम से शुमार है मार्केट में। तो ज़रूर आप इस कंपनी के ऊपर भी फोकस बना के चल सकते हो। चलिए लास्ट कंपनी को आप देख लेते हैं हम। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इस स्टॉक का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो आठ सौ अड़तीस परसेंट के आसपास ये स्टॉक क्लोज हुआ है। लास्ट पाँच दिन में स्टॉक दो पौने तीन परसेंट की हमें तेज़ी दिखाया है। लास्ट एक महीने में स्टॉक में लगभग चार परसेंट की तेज़ी है। लास्ट छः महीने में स्टॉक में अट्ठावन परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी है। लास्ट एक साल की अगर मैं बात करता हूँ तो एक सौ पचपन परसेंट की तेज़ी है। और लास्ट पाँच साल की अगर मैं बात करता हूँ, खैर कंपनी को मार्केट में आए हुए पाँच साल तो नहीं हुए हैं, लेकिन फिर भी पाँच साल के इसने लायक के रिटर्न दे दिए है लगभग चार सौ अड़तीस परसेंट का, ठीक है। और इस कंपनी ने आज अपना क्वार्टर थर्ड का नंबर शो किया है, बहुत ही शानदार नंबर क्वार्टर थर्ड का शो किया है। हम किसकी बात करें, हम I R C T C की बात कर रहे हैं, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी आपको अपडेट कर दिया है कि किस प्रकार से इसके नंबर आए हैं। आप जाके खुद चेक कर सकते हो, ऊपर आई बटन पे आपको हमारा वो वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये दोस्तों सातों कंपनी बहुत ही तगड़ी कंपनी है, ठीक है, जिन पे आप अपना फोकस बना के चल सकते हो, जो हमें आगे लॉन्ग टर्म में एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी दे सकती है, ठीक है। तो यही है दोस्तों इस गिरते हुए बाजार की इन सात कंपनियों की लिस्ट। अब आपको कौन सी पसंद है कौन सी नहीं, वो आप और भी सिलेक्ट कर सकते हो आप लोगों की तरफ से, ठीक है। और अब मैं इस वीडियो को क्लोज करता हूँ। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलूँगा, वीडियो पसंद आता तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का धमाकेदार अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।